Hello friends, driving licence related और एनी आरटीओ रिलेटेड एप्लीकेशन आपने online किया है और किसी रीज़न से आपको उसे कैंसिल करना है तो सिंपल आपको परिवहन सारथी परिवहन वेबसाइट पे जाना है जो गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है। बट एक बात याद रखनी है, जो भी हम एप्लीकेशन कैंसिल करेंगे अब अगर उसके लिए कोई हमने फ़ीस ऑलरेडी पेड की है तो वो नॉन रिफंडेबल रहेगी, आपको वो पैसे रिफंड नहीं मिलेंगे। तो ये होम पेज है सारथी परिवहन का। उस ये पेज पे जाने के बाद ड्राइविंग लाइसेंसेस में अप्लाई online पे क्लिक करना है। अप्लाई online पे क्लिक करने के बाद यहाँ इतनी सारी सर्विसेज है और एक यहाँ कैंसल एप्लीकेशन वाला टैब है, उसके उस पे आपको क्लिक करना है। अगर आपको एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना है तो यहाँ एप्लीकेशन स्टेटस करके है, उस पर क्लिक करना है। तो और उसके बाद एप्लीकेशन नंबर और आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है तो आपको स्टेटस भी पता चलेगा। और कैंसलेशन के लिए यहाँ पे टिक क्लिक करके यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर देना है और डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद ये डिटेल्स आपके एप्लीकेशन की डिटेल्स आपको आएगी, आपने किस लिए सब्जेक्ट क्या था, किस लिए आपने एप्लीकेशन किया था, वो सब आप करेक्ट कर लो, या कोई आपका एप्लीकेशन कैंसिल नहीं करना है और वो कैंसिल ना हो जाए। और उसके बाद कैंसिल एप्लीकेशन पे क्लिक करना है डिटेल्स वेरीफाई करने के बाद। उसके बाद आपको एक विंडो आएगा जो कंफर्मेशन के लिए होगा। इसमें आपको पढ़ना है कि अगर आप एप्लीकेशन कैंसिल करते हो तो कोई भी रिफंड नहीं मिलेगा। आपने कोई स्लॉट बुक किया है ड्राइविंग लाइसेंस के लिए या लर्निंग लाइसेंस के लिए, वो स्लॉट आपको फिर से बुक करना पड़ेगा। <clears throat> और उसके बाद यहाँ प्रोसीड फॉर कैंसिल पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी ये विंडो में आपको डालना है और सबमिट करना है। इस तरह का, इस तरह से आपका rto application cancel होता है। और thanks for watching this video. Hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। Thank you.